Hello everyone, myself Khan Yasmin from Global Teachers Academy. आज हम डिस्कस करेंगे आपकी UGC NET Home Science की यूनिट सेवन चाइल्ड Human Development. देखिए, जब इस सिलेबस की बात कर रहे हो तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हम जब ह्यूमन के डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट दोनों चीज़ें आती हैं। क्या ग्रोथ एंड डेवलपमेंट सेम है, क्या डिफरेंट है, तो ये सारी चीज़ें तो बेसिकली जो होती है आपको ये कवर करनी होगी। उसके बाद अगर हम जो होता है क्या है प्रिंसिपल्स क्या है ग्रोथ और डेवलपमेंट के, और अगर ग्रोथ हो रही है ठीक है तो क्या क्या केयर की जो होती है, क्योंकि ऑब्वियसली Human Development की बात हो रही है कि जिसमें गैमीट फॉर्मेशन से लेकर एग डेवलपमेंट से लेकर एक जो होती है आपकी एट the end मतलब जो होती है टिल डेथ जो होती है हमें क्या करनी है, बात करनी है। तो यहाँ पर बात पह-, सबसे पहला जो पॉइंट आ जाता है वो केयर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी एंड इसमें जब आप प्रेगनेंसी के टाइम की बात करें तो इसमें दो चीज़ें आपको जो होती हैं और ध्यान रखनी है। एक तो आपको बात करनी है प्री नेटल। प्री नेटल यानी जब गैमीट्स बन रहा था, एग बन रहा था, उस टाइम पे क्या क्या केयर और क्या क्या प्रिकॉशन जो होते हैं लेने। दूसरी बात जो होती है एक नेटल होती है, नेटल मतलब at the time of the pregnancy. एक होती है न्यू नेटल यानी जो होता है आफ्टर डिलीवरी या पोस्ट नेटल कंडीशन इसको हम कह सकते हैं। तो इस टाइम पे आपको जो होता है क्या मतलब चेंजेस देखने मिलते हैं, क्या ग्रोथ होती है, क्या डेवलपमेंट होती है, ठीक है। उसके बाद जो होती है इसमें कौन कौन सी प्रिकॉशंस लेने हैं, तो ये चीज़ें आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद आपकी जो होते हैं जितने different types of theories of human behaviour और डेवलपमेंट की है, जिसमें आप psycho analytical theory, psychosexual theory की बात करेंगे, एरिक्सन साइकोसोशल थियरी की जो होती है बात करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर कवर अप करेंगे। इसके बाद आपकी जो होती है डिफरेंट स्टेजेस को आपको कवर करना है कि एक न्यूनेट स्टेज में आपकी चाइल्डहुड स्टेज, उसके बाद जो होती है एडल्टहुड स्टेज और एक जो होता है एक ओल्ड एज स्टेज। तो ये सारी स्टेजेस को आपको जो होता है कवर अप करना है कि इन स्टेजेस में कैसे कैसे जो होती है ग्रोथ होती है, क्या क्या टाइप्स की जो होते हैं चेंजेस आपको देखने के लिए मिलते हैं। इसके बाद आपको बात करनी है कि अगर सपोज कीजिए कि चाइल्ड के डेवलपमेंट की बात कर रहे हो, Human Development की अगर आप बात कर रहे हो, तो अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन के ऊपर जो होता है, उसकी, अ, न्यूट्रिशन के ऊपर जो होता है वो कौन-कौन सी मतलब जो होती है पॉलिसीज़ वगैरह बनाई गई है। इसके बाद, अ, क्या-क्या इन्फ्लुएंस होता है फैमिली का, स्कूल का, पीयर ग्रुप का, कल्चर का, पर्सनालिटी का, मतलब इंसान की पर्सनालिटी के और उसके डेवलपमेंट के ऊपर ये सारी चीज़ों का क्या-क्या इफेक्ट होता है, ये सारे के नोट्स आपको बनाने हो।
इसके बाद नेक्स्ट जो आपका पॉइंट आता है कि यहाँ पर कुछ ऐसे भी पर्सन हैं जो स्पेशल नीड्स जो होते हैं उनको चाहिए होती हैं, उन्हें स्पेशल जो होती है केयर, सपोर्ट, एजुकेशन जो होती है वो प्रोवाइड करनी होती है। तो उनके लिए जो होती है क्या मतलब जो होता है प्रिवेंशन मतलब बनाए, क्या प्रिवेंशन किए गए हैं, क्या रिहेबिलिटेशन सेंटर्स जो होती हैं वो काम करती हैं, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखनी है। इसके बाद आपको बात करनी होगी कि children at risk of child labour, बहुत सारे जो बच्चे होते हैं वो चाइल्ड लेबर फेस कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, उसकी कॉजेज, उसके अफेक्ट्स, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखनी होंगी। क्या क्या चैलेंजेस हैं तो मतलब इंडिया के सामने, क्या क्या प्रोग्राम्स जो होते हैं इसको डील करने के लिए बनाए जा रहे हैं, क्या ऑप्टिमल डेवलपमेंट के प्रोग्राम जो होते हैं वो बनाए जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप कवर करोगे। इसके बाद अगर हम बात करेंगे कि एडल्टहुड की जो होती है क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होते हैं, उसकी जैसे जैसे लाइफ एज जो होती है बढ़ती जाती है तो उसके रोल्स में क्या चेंजेस आती हैं, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी में जो होती है क्या चेंजेस आती हैं, मिडिल एडल्ट में जो होता है क्या चेंजेस आती हैं, ओल्ड एज में जो होता है पर्सन जो होता है वो कैसे फील करता है। तो ये आपका जब आप तीनों थियरीज अगर कवर कर लेते हो, साइको सेक्सुअल, साइको एनालिटिकल और जो होता है साइको आपका ये सोशल, तो इसमें आपकी वो चीज़ें जो होती है कवर हो जाती है। इसके बाद जो ओल्ड एज है तो ओल्ड एज में क्या क्या मतलब न्यूट्रिशंस की रिक्वायरमेंट है, उसमें क्या फिजियोलॉजिकल चेंजेस आते हैं, फिजिकल चेंजेस आते हैं, कॉग्निटिव चेंजेस आते हैं, किस तरीके की केयर और नीड्स की रिक्वायरमेंट है, वो ये सारी चीज़ें जो होती हैं आप यहाँ पर कवर करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट आता है research method type and variables and their selection. बस ये इतना सा ही पार्ट है जिसे आपको क्या करना है, कवर अप करना है। जब आप ये चीज़ें कवर कर लेते हो दैट मीन्स आपका जो होता है एक यूनिट तैयार है चाइल्ड Human Development की। इस पे क्वेश्चन जो होती है एक थियरी को दूसरी थियरी के साथ रिलेट करके, ह्यूमन के बिहेवियर पे रिलेट करके, मोस्टली जो होते हैं कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन जो होते हैं वो पूछे जाते हैं, मल्टीपल सिलेक्टिव क्वेश्चंस जो होते हैं वो पूछे जाते हैं। तो उसी हिसाब से जो होते हैं आप इस यूनिट्स के नोट्स को प्रिपेयर करेंगे। होपफुली ये वीडियो आपको समझ आया होगा। Thank you.